हेलो फ्रेंड्स, मैं Nitesh Gupta exam trend channel से आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं हिस्ट्री स्पेशल के पार्ट 39 के बारे में, ठीक है। ये हमारा कौन सा पार्ट होगा? हिस्ट्री स्पेशल का पार्ट 39 होगा। तो दोस्तों इस टाइम हम लोग इस टॉपिक में क्या पढ़ने वाले हैं, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं आपके सामने मैंने इस बार नया टॉपिक लाया एक, Vijayanagar साम्राज्य, ठीक है। हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं आज? Vijayanagar साम्राज्य के बारे में पढ़ने वाले हैं और इससे जितने भी क्वेश्चन आने वाले हैं सारे क्वेश्चन को देखेंगे, बिल्कुल डिटेल में जाएंगे, डीप में पढ़ेंगे, ठीक है। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं बहुत अच्छी तरह से कि एग्जाम में Vijayanagar साम्राज्य जो है यह तो खुद ही एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है अपने आप में, Vijayanagar साम्राज्य, ठीक है। यह अपने आप में खुद में एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। दोस्तों कम से कम पच्चीसों बार यह क्वेश्चन आ चुका है कि Vijayanagar साम्राज्य की स्थापना किसने की थी, ठीक है। तो आज का हमारा सबसे पहला क्वेश्चन भी यही है कि Vijayanagar राज्य की स्थापना किसने की थी, ठीक है। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग को पता है कि Vijayanagar राज्य की स्थापना किसने की थी? हरिहर और बुक्का ने की थी, ठीक है। कौन किया था दोस्तों? हरिहर और बुक्का, इन दोनों लोगों ने मिलके Vijayanagar राज्य की स्थापना की थी, ठीक है। Vijayanagar साम्राज्य की स्थापना हरिहर तथा बुक्का ने 1336 ईस्वी में की थी। कब की थी? 1336 ईस्वी में, ठीक है। 1336 ईस्वी में Vijayanagar साम्राज्य की स्थापना की गई थी। किसके द्वारा? हरिहर और बुक्का के द्वारा। उनके पिता संगम के नाम पर उनका वंश संगम वंश कहलाया था। क्या कहलाया था? जो इनके पिता का, हरिहर और बुक्का के पिता का नाम क्या रहता है? संगम, ठीक है। संगम, यह संगम जो रहते हैं इन्हीं के नाम पर जो है इस वंश की को क्या कहा जाता है? संगम वंश के नाम से हम लोग जानते हैं, ठीक है। संगम वंश अगर कहीं भी आ जाए तो आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा, वहां पे जान जाइए Vijayanagar साम्राज्य की बात हो रही है और हरिहर और बुक्का की बात हो रही है, ठीक है। और संगम कौन थे? तो हरिहर और बुक्का के पिता थे और इन्हीं के नाम पे इस वंश का नाम क्या पड़ा है? संगम वंश। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों, हरिहर और बुक्का कंपिली राज्य में मंत्री थे। क्या थे? कहाँ पे? कंपिली, काम्पिली राज्य के मंत्री थे, ठीक है। मोहम्मद तुगलक ने जब काम्पिली को विजित किया तब हरिहर और बुक्का को बंदी बना लिया था। कौन विजय करता है? मोहम्मद तुगलक जो रहता है यह काम्पिली को जो है जीत लेता है, विजित करता है और हरिहर और बुक्का दोनों लोग को जो है बंदी बना लेता है। क्या बना लेता है? बंदी, ठीक है, बंदी बना लेता है। इन्होंने इस्लाम धर्म स्वीकार कर लिया था। जो हरिहर और बुक्का ये दोनों लोग जो रहते हैं इन्होंने इस्लाम धर्म जो है स्वीकार कर लिया था। बाद में उन्हें दक्षिण के विद्रोह को शांत करने के लिए भेजा गया। कहाँ पे भेजा गया?
बाद में दक्षिण के विद्रोह को शांत करने के लिए इनको भेजा गया हरिहर बुक्का को, ठीक है। वे उस कार्य में सफल नहीं हुए और अंत में एक संत विद्यारण्य, कौन? एक संत विद्यारण्य के प्रभाव में आकर पुनः हिंदू बन गए, ठीक है। इन्होंने जो है मुस्लिम धर्म स्वीकार कर लिया था दोनों लोगों ने मिलके, लेकिन बाद में जो है जाके किसके प्रभाव से, संत विद्यारण्य के प्रभाव से जो है पुनः हिंदू बन जाते हैं, ठीक है। Vijayanagar को Vijayanagar को संस्थापित करने के लिए हरिहर एवं बुक्का ने अपने गुरु विद्यारण्य तथा वेदों के प्रसिद्ध भाष्यकार सायण से शिक्षा ली थी, ठीक है। विद्यारण्य जो रहते हैं एक तरह से इनके गुरु इनको मानते हैं, क्यों? क्योंकि इन्हीं के प्रभाव में तो आके जो है वह फिर से हिंदू धर्म को स्वीकार करते हैं, ठीक है। तो इसलिए इनको जो है गुरु मानते हैं और गुरु विद्यारण्य जो रहते हैं तथा वेदों के प्रसिद्ध भाष्यकार सायण से शिक्षा ली थी इन्होंने, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों इन्हीं के बारे में। इस साम्राज्य के चार राजवंशों, ठीक है, चार राजवंशों का मतलब क्या है, कौन कौन से चार राजवंश रहते हैं आप लोग देख लीजिए। सबसे पहले नंबर पर बात करें तो संगम वंश, ठीक है, जो कि हरिहर और बुक्का के पिता का नाम रहता है संगम, और उन्हीं के नाम पे क्या पड़ा जाता है, संगम वंश। इनका टाइम पीरियड क्या होता है दोस्तों, तो 1336 से लेके 1485 आपके सामने नोट डाउन है। नेक्स्ट अगर बात करें सेकेंड नंबर पे तो सालू वंश, ठीक है, जो सालू वंश होता है दोस्तों यह 1485 से लेके 1505 तक, ठीक है। अगला है थर्ड नंबर पे हमारे पास तुलुव वंश, जो तुलुव वंश रहता है यह 1505 से 1570 तक, ठीक है। और लास्ट और अंतिम है अराविडु वंश, जो अराविडु वंश रहता है यह 1570 से 1650, यह कुल चार जो है राजवंश रहते हैं, ठीक है। जो है कौन से, Vijayanagar साम्राज्य के। इस साम्राज्य के कुल चार राजवंशों ने जो है दोस्तों लगभग 300 वर्षों तक शासन किया कुल मिला के। तो अभी आप लोग को मैं टाइम पीरियड दिखाया हूँ, ठीक है, एक बार फिर से अभी दिखाता हूँ। जो है कुल कितने वर्षों तक शासन किए, लगभग 300 वर्षों तक शासन किए, ठीक है। और दोस्तों इसके साथ साथ बात करें इनकी राजधानियां कहाँ थी, तो Vijayanagar साम्राज्य की राजधानी क्रमशः जो है बोले तो आ, संगम वंश जो रहता है, ठीक है, अभी आप लोग पढ़े पीछे, संगम वंश जो रहता है इसका टाइम पीरियड क्या रहता है 1336 से 1485। और यहाँ का रा, राजधानी कहाँ रहता है संगम वंश का, अनेगोंडी, ठीक है, अनेगोंडी जो रहता है यह यहाँ का राजधानी रहता है संगम वंश का। अगला बात करें सालू वंश की, तो सालू वंश जो है 1485 से 1505 चलता है और इसके जो है राजधानी कहाँ रहती है सालू वंश की, Vijayanagar, ठीक है। अगला नेक्स्ट बात करें तुलु वंश की, तो तुलु वंश जो रहता है यह 1505 से 1570 तक चलता है और इसकी राजधानी कहाँ रहती है, वेनुगोंडा, ठीक है, वेनुगोंडा जो है यह तुलु वंश की राजधानी रहती है। और आखिरी कौन सा है, अराविडु। अराविडु वंश जो रहता है यह 1570 से 1650 चलता है और यह जो है राजधानी कहाँ रहती है अराविडु की, तो चंद्रगिरी, ठीक है।
यह इनकी राजधानियां रहती हैं और यह उनका कार्यकाल रहता है। मैंने आपके सामने दोनों पेश किया है, ठीक है। कुल मिला के लगभग कितने वर्ष तक इनका शासन चलता है, तो 300 वर्षों तक, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों, काफी लंबा चौड़ा क्वेश्चन आ रहा है आपके सामने, लेकिन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। आईएएस का क्वेश्चन है एक, तो देखिए बिल्कुल ध्यान से और समझने की कोशिश करिए कि क्या कह रहा है। किसने कृष्णा नदी की सहायक नदी के दक्षिणी तट पर एक नए नगर की स्थापना की और उस देवता के प्रतिनिधि के रूप में अपने इस नए राज्य पर शासन करने का दायित्व लिया, जिसके बारे में माना जाता था कि कृष्णा नदी से दक्षिण की समस्त भूमि उस देवता की है। तो देखिए काफी बड़ा क्वेश्चन है, लेकिन बहुत ही इजी आंसर है इसका, ठीक है। आंसर क्या है इसका? हरिहर प्रथम। हरिहर प्रथम जो है इसका उत्तर है। तो देखते हैं कैसे। हरिहर प्रथम ने कृष्णा नदी की सहायक नदी तुंगभद्रा, कौन सी कृष्णा नदी की सहायक नदी कौन सी रहती है दोस्तों? तुंगभद्रा नदी, ठीक है। यह जो है इसकी सहायक नदी रहती है कृष्णा की जो है। तो तुंगभद्रा के दक्षिणी तट पर एक नए नगर Vijayanagar, कौन सा दक्षिणी तट पर नया नगर कौन सा रहता है? Vijayanagar, ठीक है। तो Vijayanagar साम्राज्य की स्थापना किसने की है? हरिहर और बुक्का ने, ठीक है। तो Vijayanagar की स्थापना की, तो यहाँ पे हम लोग उसी के बारे में बात कर रहे हैं, हरिहर प्रथम के बारे में, ठीक है। तो हरिहर जो रहता है, हरिहर प्रथम, इन्होंने जो है Vijayanagar साम्राज्य की स्थापना की और देव उसे उस देवता के प्रतिनिधि के रूप में अपने इस नए राज्य पर शासन करने का दायित्व लिया, जिसके बारे में माना जाता था कि कृष्णा, कौन? कृष्णा नदी जो है, कृष्णा नदी से दक्षिण की समस्त भूमि उस देवता भगवान विरूपाक्ष की है, ठीक है। यह लोग किसको मानते थे? भगवान विरूपाक्ष की। तो विरूपाक्ष कौन थे? भगवान शिव को जो है विरूपाक्ष के नाम से वहां पे जाना जाता था, ठीक है। किसको जाना जाता है दोस्तों? तो जो भगवान शिव थे उनको ही हम लोग जो है भगवान विरूपाक्ष के नाम से जानते थे, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, अगला क्वेश्चन आपके सामने है, अपनी मदुरा विजय कृति में अपने पति के विजय अभियानों का वर्णन करने वाली कवयित्री थी। तो कौन थी दोस्तों? ऐसी कौन सी महिला थी जो मदुरा विजय के कृति में अपने पति के विजय के अभियानों का वर्णन करती है कि यह जो है आ, हमारे पति रहते हैं, ठीक है। ऐसा कौन सा रहता है? तो देखते हैं, गंगा देवी, ठीक है दोस्तों। इसका आंसर क्या है? गंगा देवी। जो गंगा देवी रहती हैं, यह इनकी बात करते हैं तेरह सौ बावन से तिरपन ईस्वी में। कब? तेरह सौ बावन ईस्वी से लेके तिरपन ईस्वी में हरिहर प्रथम, कौन? हरिहर प्रथम ने मदुरा विजय हेतु दो सेनाएं भेजी थी। कितनी? दो सेनाएं भेजी थी। एक कुमार सवल के नेतृत्व में, किसके नेतृत्व में? पहला कुमार सवल के नेतृत्व में, ठीक है। और नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें दूसरा, तो दूसरा जो रहता है कंपन, ठीक है। कंपन का नाम आप लोग सुने होंगे, जो है, तो देख लीजिए यहाँ पे मैंने नोट डाउन भी किया हुआ है, तथा दूसरी कुमार कंपन के नेतृत्व में, ठीक है, दूसरी कुमार कंपन के नेतृत्व में भेजा था। दो सेनाएं भेजी थी, ठीक है। कुमार कंपन अडयार ने मदुरा को जीतकर उसे Vijayanagar में शामिल कर लिया था। कौन जीतता है? कुमार कंपन जो रहते हैं यह अडयार को जीतकर जो है मदुरा को जीतकर उसे Vijayanagar में शामिल कर देते हैं, ठीक है। उसकी पत्नी कौन रहती है? गंगा देवी। गंगा देवी ने अपने पति की विजय का अपने ग्रंथ मधुरा विजयम में सजीव वर्णन किया है। यह एक क्या है? एक ग्रंथ है, एक पुस्तक है, और उस पुस्तक का नाम क्या रहता है? मधुरा विजयम। इसके लेखक कौन रहते हैं? तो गंगा देवी इसकी लेखिका रहती हैं। गंगा देवी जो है इस विजय के इस ग्रंथ की रचना करती हैं मधुरा विजयम की, जो है जिसमें क्या बताया गया है कि उनके पति जो रहते हैं कुमार कंपन, वह जो है मदुरा को जीत लेते हैं और कहाँ मिला देते हैं? जीतकर Vijayanagar में मिला देते हैं, ठीक है। कुमार कंपन बुक्का राय प्रथम का पुत्र था। जो है कौन रहता है कंपन? तो बुक्का राय प्रथम का पुत्र था, ठीक है, कुमार कंपन। तो आप लोग सुने हैं बुक्का का नाम, ठीक है। कौन कौन जो है Vijayanagar साम्राज्य की स्थापना करता है? तो हरिहर और बुक्का दोनों मिलके करते हैं, ठीक है। तो यह बुक्का प्रथम का पुत्र था, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की। Vijayanagar के उस Vijayanagar के उस पहले शासक की पहचान करें जिसने बहमनियों से गोवा को छीना, ठीक है। तो वह कौन रहता है जो बहमनियों से गोवा को छीनता है? हरिहर द्वितीय, हरिहर सेकेंड, ठीक है। तेरह सौ सतहत्तर ईस्वी में बुक्का की मृत्यु के बाद उसका पुत्र हरिहर द्वितीय तेरह सौ सतहत्तर से चौदह सौ चार ईस्वी में सिंहासन पर बैठा। कब बैठा? जो है तेरह सौ सतहत्तर से चौदह सौ चार ईस्वी में, ठीक है। तो बुक्का की मृत्यु कब होती है? तेरह सौ सतहत्तर ईस्वी में बुक्का की मृत्यु हो जाती है और उसके बाद उसका पुत्र जो रहता है हरिहर द्वितीय, कौन? हरिहर सेकेंड या फिर हरिहर द्वितीय, तेरह सौ सतहत्तर से चौदह सौ चार ईस्वी तक सिंहासन पर बैठा। उसने महाराज धीराज की उपाधि धारण की। किसकी उपाधि धारण की? महाराज धीराज की उपाधि धारण की, ठीक है, हरिहर द्वितीय ने। उसने कनारा, कौन सा? कनारा, मैसूर, त्रिचनापल्ली, कांची आदि प्रदेशों को जीता और श्रीलंका के राजा राजस्व राजा से राजस्व वसूल किया। कहाँ के राजा से? श्रीलंका के राजा से जो है क्या वसूल करता है? राजस्व वसूल करता है, ठीक है। बहमनी राज्य से भी उसका संघर्ष हुआ। कहाँ से? बहमनी राज्य जो रहता है यहाँ से भी जो है इसका संघर्ष होता है, ठीक है।
तेरह सौ सतहत्तर ईस्वी में, कब? तेरह सौ सतहत्तर ईस्वी में सुल्तान मुजाहिद, कौन? सुल्तान मुजाहिद ने उसके राज्य पर आक्रमण किया, किंतु सफल नहीं हुआ, ठीक है, किंतु सफल नहीं हुआ था, ठीक है। हरिहर द्वितीय की सबसे बड़ी सफलता पश्चिम में बहमनी राज्य के बेलगांव और गोवा छीनना था। क्या था? सबसे बड़ी स्वतंत्रता की बात करें दोस्तों तो क्या था बड़, सबसे बड़ी स्वतंत्रता सफलता इनकी जो है कि बहमनी राज्य से बेलगांव, ठीक है, बेलगांव और गोवा को छीनना था। वह शिव के विरूपाक्ष रूप का उपासक था, ठीक है, शिव के विरूपाक्ष रूप का उपासक था। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों, अगला और आखिरी क्वेश्चन आज का, ठीक है, इसका भी एक दो पार्ट और आएगा तो उसमें हम लोग और भी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन पढ़ने वाले हैं, ठीक है, लेकिन इसके साथ साथ पहले इस पार्ट को कंप्लीट करते हैं। Vijayanagar के राजा कृष्णदेव राय ने गोलकुंडा का युद्ध किस राजा के साथ लड़ा था? तो दोस्तों किस राजा के साथ लड़ा था? कुली कुतुब शाह के द्वारा लड़ा था, ठीक है, किसके साथ? कुली कुतुब शाह के साथ लड़ा था। Vijayanagar के राजा कृष्णदेव राय ने गोलकुंडा का युद्ध गोलकुंडा के सुल्तान कुली कुतुब शाह, गोलकुंडा के सुल्तान कौन रहते हैं? गोलकुंडा के कुली कुतुब शाह के साथ लड़ा था। गोलकुंडा में कुतुब शाही, कुतुब शाही वंश की स्थापना कुली कुतुब शाह ने की थी। जब कृष्णदेव राय ने उड़ीसा के साथ, कहाँ, किसके साथ? उड़ीसा के साथ युद्ध में व्यस्त था, तब कुतुब शाह ने Vijayanagar की सीमा पर स्थित पांगल और गुंटूर, कौन, कहाँ पे? पांगल और गुंटूर के दुर्ग पर आक्रमण किया। दुर्ग का मतलब क्या होता है दोस्तों? किला, ठीक है, तो पांगल और गुंटूर के किले पर आक्रमण किया तथा वारंगल, कहाँ पे? वारंगल, कोटबिंदु आदि किले जीत लिए, ठीक है, आदि किले जो है जीत लिए। किसने? तो दोस्तों किसने जीत लिए? कुतुब शाह ने। आक्रमण कौन किया था? कुतुब शाह करता है, ठीक है। और उस समय जो कृष्णदेव राय रहते हैं, जब कृष्णदेव राय जो रहते हैं यह उड़ीसा के साथ युद्ध में व्यस्त था, और उसी समय जो है कुतुब शाह ने Vijayanagar की सीमा पर स्थित पांगल, गुंटूर, वारंगल, कोटबिंदु आदि जगहों पर जो है दुर्ग पर आक्रमण करता है और किले जीत लेता है। इसके बाद उसने Vijayanagar पर आक्रमण करने का प्रयास किया। कहाँ पे? Vijayanagar पर आक्रमण करने का प्रयास किया। कृष्णदेव राय और कुतुब शाह के बीच संघर्ष हुआ, जिसमें कुतुब शाही सेना पराजित हुई, ठीक है। इन्होंने सोचा कि हम इसको जीत लिए तो उसको भी जीत लेंगे, लेकिन दोस्तों कृष्णदेव राय इतने कमजोर नहीं थे।
ठीक है, एक महान महान शासक थे वह भी, ठीक है। तो उन्होंने जो है कुतुब शाही सेना को पराजित कर दिया। नेक्स्ट पार्ट में हम लोग देखेंगे Vijayanagar साम्राज्य के बारे में थोड़ा सा और detail, जो थोड़ा सा बचा है चैप्टर उसको भी अगर हम लोग कवर कर लेंगे तो क्वेश्चन हमारा इससे बाहर नहीं जाएगा, ठीक है। और इसके साथ साथ दोस्तों मैं चाहूँगा कि जो लास्ट टाइम वीडियो में मैंने आपसे एक क्वेश्चन पूछा था, ठीक है, बहुत ही ईजी क्वेश्चन था और बहुत लोगों ने उसका सही जवाब दिया था, ठीक है। तो इससे एक चीज़ तो पता चलता है कि सब लोग Current Affairs पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो जो है करंट का मैंने ये क्वेश्चन पूछा था आप लोगों से, योगी आन दलाल स्ट्रीट पुस्तक किसने लिखा है, ठीक है। मैंने यही क्वेश्चन आपसे पूछा था कि योगी आन दलाल स्ट्रीट पुस्तक किसने लिखी है, तो सब लोगों ने बताया था कि अरुण ठकराल, ठीक है। और दोस्तों यही बिल्कुल सही उत्तर है, ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ पे सही उत्तर है। एक दो एक दो लोग थे जो गलत आंसर किए हैं, बाकी नहीं तो हर कोई जो है सही आंसर किया है। तो जो कोई भी गलत किया है वो कोशिश करे थोड़ा और अच्छे से मन लगा के पढ़ाई करे, ठीक है, तो गलतियां नहीं होंगी। और इसके साथ साथ दोस्तों मैं चाहूँगा कि आज मैं आप लोग को एक नया और अच्छा क्वेश्चन देने वाला हूँ, ठीक है। तो आप लोग को आंसर जरूर जरूर से करना है कमेंट बॉक्स में कि इसका सही आंसर क्या होगा। तो क्वेश्चन ये है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन महाभारत के तेलुगु अनुवादों के लिए विख्यात है, ठीक है। ऐसा कौन है जो महाभारत के तेलुगु अनुवादों के लिए विख्यात है? हम लोग महाभारत की बात कर रहे हैं, ठीक है। ऐसा कौन है जो महाभारत का तेलुगु भाषा में अनुवाद किया है, आप लोग को बताना है। नीचे कूट है, ठीक है। क्वेश्चन थोड़ा हार्ड है लेकिन इजी है, आप लोग को बताना है, ठीक है। तो नीचे दिए कूट में सही उत्तर चुनना है आपको। तो हमारे पास सबसे पहले नंबर पे क्या है, कंबन, सेकंड है कुट्टन, थर्ड है नन्नयन, ठीक है, नन्नय, और फोर्थ है टिक्कन, और फाइव पे है येरन, ठीक है, ये र र न, ठीक है। ये है ऑप्शन आपके पास पाँच और आपके पास कूट दिया हुआ है चार, ठीक है। तो आपको बताना है कि यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए सही है, एक दो तीन, या फिर दो तीन चार, या फिर तीन चार पाँच, या फिर चार एक दो, ठीक है। तो आपको बताना है कौन सा आंसर बिल्कुल सही है। और प्लीज़ दोस्तों कमेंट बॉक्स में रिप्लाई करिए और इससे आपका बहुत फ़ायदा होने वाला है, ठीक है। तो इससे तो बहुत ही फ़ायदा होने वाला है क्योंकि यह क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है और अगर आप लोग सॉल्व करते हो या ढूंढते हो तो बहुत ही अच्छा लगेगा मुझे कि आप लोग पढ़ रहे हो एटलीस्ट, ठीक है। तो इसके बाद दोस्तों Vijayanagar साम्राज्य का एक और पार्ट आएगा, उसको भी आप लोग ज़रूर पढ़िएगा, उसमें क्वेश्चन और भी अच्छे होंगे, ठीक है। तो उसको भी देख लीजिएगा ताकि जो है कभी भी अब दोबारा अगर Vijayanagar साम्राज्य से क्वेश्चन आए तो आप लोग का गलत ना हो, ठीक है। तो आज इसी के साथ ये वीडियो समाप्त होता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए और सब्सक्राइब करते रहिए। Thank you दोस्तों, thank you so much.